दुनिया इतनी तेज़ी से बदल रही है ना कि हर वीक Artificial Intelligence के अंदर कुछ ना कुछ नया हो रहा है। जितने भी न्यूज़ हम सुनते हैं, बिलीव मी, उनमें से आधी हमारे पास पहुंचती हैं, आधी वो पहले से कर चुके होते हैं लेकिन हम तक वो पहुंचती नहीं है। सो, इस सेशन के अंदर मैं आपको पांच ऐसी टॉप की न्यूज़ बताने वाला हूं जो एआई की वर्ल्ड के अंदर कमाल कर रही हैं। स्टार्ट करें, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें इस चैनल को, and then we are going to see the video. यहाँ पे अगर आप गौर करें, सबसे बड़ा जो AI agents के अंदर इस वक्त जिद्दत हुई है वो ये है कि OpenAI जो चैट जीपीटी बनाने वाले हैं, उन्होंने एक मल्टी एजेंट मॉडल जो है वो ओपन सोर्स अवेलेबल किया है ऑन गिटहब। इसका नाम है स्वॉर्म। अगर आप इसको देखें गौर से तो ये basically experimental and educational AI agentic model है जिसे मल्टी एजेंट बोला जाता है, और ये ऑर्केस्ट्रेट करता है डिफरेंट एजेंट्स को। लाइट वेट है, एर्गोनॉमिक है और छोटी सी मशीन पे भी चल जाता है। वार्निंग उन्होंने दे ये दिया कि हम इसको अपडेट नहीं करने वाले, कुछ नहीं करने वाले, ये सिर्फ रिसर्च के तौर पे आप यूज़ कर सकते हैं। आप इसको इस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं और पाइथन के अंदर इसे यूज़ करके आप अपने AI agents बना सकते हैं, जो बेसिकली लार्ज लैंग्वेज मॉडल का भी एक एडवांस पार्ट होने वाला है, जिससे बहुत ज़्यादा जिद्दत आने वाली है दुनिया के अंदर। और AI एजेंट के जितने भी स्टार्टअप हैं वो बिलियंस ऑफ डॉलर्स गैदर कर रहे हैं आज के दौर में, which is future. Next AI news हमारे पास है जनाब, एनवीडिया ने बहुत ही बड़ा जीपीयू बनाया है। अभी तक आप जीपीयू यूज़ करते आए हैं अपनी गेमिंग के लिए, अपने पीसी के लिए, या आप डिफरेंट किस्म के Machine learning मॉडल को ट्रेन करने के लिए। मैक्सिमम दो जीबी का ग्राफिक कार्ड होता है, चार जीबी का होता है, आठ का हो जाता है, या बहुत बड़ी छाल मारो सोलह जीबी का हो जाता है। इमेजिन अगर चौदह सौ चालीस जीबी का आपके पास ग्राफिक कार्ड हो तो आप क्या कर सकते हैं। एग्जैक्टली यही ग्राफिक कार्ड जिसके बारे में मैं बात करने वाला हूँ, that is Blackwell का, यानी कि एनवीडिया का ब्लैकवेल 200। ये एक ऐसा सिस्टम है, ये डब्बा सा आपके सामने पड़ा है और इसकी जो कीमत है अगर आप गूगल पे चेक करें तीस हज़ार से चालीस हज़ार डॉलर है एक की, ठीक है। और एआई के अंदर आपको इस तरह के कई ग्राफिक कार्ड्स चाहिए होते हैं to train the model, to build the model and to actually optimize the model. और एक्स ने यानी कि ट्विटर ने, एलन मस्क ने 200 से 300 ऑलरेडी जो हैं इंस्टॉल करवा लिए हुए हैं। और यहाँ पे अगर आप चेक करें लास्ट वीक OpenAI वालों के पास भी ये पहला गया है and they are actually celebrating it क्योंकि it's a big news about Nvidia. और अगर तीस हज़ार का एक है, जस्ट इमेजिन 200 आपको चाहिए, मल्टीप्लाई कर लें कितने पैसे आपको चाहिए इनको इंस्टॉल करने के लिए। और ये सिर्फ जीपीयू है, आपको इससे रिलेटेड हैवी सिस्टम्स भी चाहिए और उनको मेंटेन करने वाले इंफ्रास्ट्रक्चर भी। अब आप कहते हैं कि जी पाकिस्तान में मॉडल आप क्यों नहीं ट्रेन कर लेते, आप भी यही एक्सपर्ट हैं, फलां लोग भी यही एक्सपर्ट हैं, वो खुद नहीं ट्रेन कर लेते। दिस इज़ द रीज़न भाई मेरे, they are far ahead from us. Pakistan के अंदर रहते हुए हम ऐसा काम कर ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि ਅਸੀਂ ਸੜਕਾਂ ਬਣਾਉਣੀਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਪੁਲ ਬਣਾਉਣੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਐਵੇਂ ਚੌਰਾਹੇ ਚੌਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡਾ ਸਟੈਚੂ ਬਣਾ ਦੇਣਾ, but we don't.
Will create these kind of things जिसको मैं बोलता हूँ खासतौर पे एआई की जिद्दत। I don't know कब आएगी, लेकिन होपफुली जल्द आएगी। दूसरी बात, ये मैं ट्विटर पे बात कर रहा हूँ एंड I know कि पाकिस्तान के अंदर वैसे ट्विटर इस वक्त बंद है। आगे चलते हैं, इसकी प्राइस इतनी है और इसके ऊपर बेबहा न्यूज़ है। अगली न्यूज़, बिलीव मी, पाकिस्तान के अंदर बिजली नहीं पूरी हो रही, ਸਾਨੂੰ ਅੱਠ ਅੱਠ घंटे बिजली नहीं आ रही पाकिस्तान के अंदर। On the other side Google जैसी कंपनी जो अमेरिका में है, अमेरिका में बेस्ड है और मल्टीनेशनल कंपनी है basically, they are going to deploy multiple small nuclear reactors बिजली पूरी करने के लिए। क्यों? क्योंकि आपको एआई मॉडल को बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा बिजली चाहिए होती है, एनर्जी जिसे बोला जाता है, कंप्यूटेशन की जद में, या there are many other things जिनको आपने मैनेज करना होता है। And nuclear energy is the most sustainable source at the moment. अब देखते हैं कि गूगल किस तरीके से इसको चेक कर रहा है। यहाँ पे अगर आप गौर करें, ये बीबीसी की न्यूज़ है, यहाँ पे आप देखें कि Google has signed a deal to use small nuclear reactor to generate the vast amount of energy needed to power its artificial intelligence data center. अब आप खुद सोचें कि जो दुनिया इस वक्त न्यूक्लियर एनर्जी की तरफ जा रही, छोटी-छोटी कंपनीज थी जो अब वो जायंट्स बनी हुई हैं, अमेरिका के अंदर सबसे बड़ी कंपनी है गूगल, इसको यूज़ करने वाली है। What will happen, just imagine the company says the agreement with Kairos Power, ये कंपनी है जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स फराहम करती है जिससे आप बिजली बना सकते हैं, will see it start using the first reactor this decade and bring more online by 2035। अगले 10 साल का अगले सोच रहे हैं। ਤੇ ਸਾਡੇ ਇਧਰੋਂ ਸੁੱਚ ਚੁੱਕ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਬਿਜਲੀ ਬੰਦ, सारे काम बंद बंद, समझ गए हैं? अब आप खुद सोचें बंदा क्या कर सकता है। आगे चलते हैं जी, अगली न्यूज़ जो है, आपको पता है कि ये मेरे पास मेरा एयरपॉड है, ठीक है, मैं फ्लेक्स नहीं कर रहा, सिर्फ आपको दिखाने के लिए। और जैसे ही मुझे इसको चार्ज करना होता है, मुझे इसको इसकी केसिंग में डालना होता है, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। अब मैं जैसे इसको केसिंग में डालता हूँ, ये चार्ज होना स्टार्ट हो जाता है, मेरे पास लाइट ऑन हो जाती है, ज़रा देखिएगा ये चार्ज हो रहा है, और इस केसिंग को भी मुझे चार्ज करना पड़ता है। एक दुनिया में नया स्टार्टअप आया है, इसी वीक उसने एक न्यूज़ दी है कि जनाब आला ਤੁਹਾਨੂੰ एयरपॉड्स ਨੂੰ ਚਾਰਜ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, just with the contact, contact with your skin आप इसे चार्ज कर सकते हैं। और ये स्टार्टअप क्या कहता है, देखिए, एंडी कॉन्ग कहते हैं imagine a world where earbuds don't need charging, this is the vision of our research, power over skin. ये लोग पावर ओवर स्किन की बेस पे आपके ईयरबड्स या ईयरपॉड्स को चार्ज करेंगे। जस्ट इमेजिन एयरपॉड्स, ईयरबड्स या ईयरपॉड्स, जो भी आप कहना चाहें इनको कह सकते हैं, स्किन के साथ चार्जिंग होगी। और यही फ्यूचर है कि आप जेब में मोबाइल रखेंगे, आपकी बैटरी भी चार्ज हो जाएगी, but of course you need a lot of other things as well. And इसके लिए सेफ्टी और अदर कंसर्न्स भी हैं, इनोवेशन के साथ आपकी पॉलिसीज भी होंगी, and there are many other things. अब ये वो न्यूज़ है जो रिसर्च इस वक्त चल रही है। एक और आपको न्यूज़ दूं, रिसेंटली पिछले ही वीक एलन मस्क ने तीन ऐसे काम किए हैं। पहला उसने ऑप्टिमस रोबोट लॉन्च किया है, रोबो टैक्सी लॉन्च की है, और तीसरा उसने स्पेस एक्स का जो शटल भेजा था उसको दोबारा कैप्चर किया है। लोग कह रहे हैं कि पॉप स्टिक्स के साथ किया है, लेकिन हम देखते हैं कि वो किस तरीके से उसने ये काम किया है। सबसे पहली चीज़, टेस्ला ने ऑप्टिमस रोबोट रोबोट्स बनाए हैं और ये रोबोट थाउजेंड टास्क सर अंजाम दे सकते हैं।
और ये थाउजेंड टास्क किस तरीके से सर अंजाम देते हैं? They will just go and actually scan everything और उसको नेविगेट करके वो एनवायरनमेंट को देखते हुए uh, जो मॉडल ट्रेन है उसके बेस पे आगे चलेंगे। फिर दूसरा जो हमारे पास है, अगर मैं गूगल करूँ रोबो टैक्सीज, रोबो टैक्सीज अगर आप देखेंगे टेस्ला की रिसेंटली ये इन्होंने लॉन्च की हैं और ये रोबो टैक्सी के अंदर स्टीयरिंग व्हील नहीं है, it will be only done by AI. आपने सिर्फ मैप डालना है, ये ऑटोमेटिकली आपको एक जगह से दूसरी जगह ले जाएगी, एंड दिस इज फ्यूचर। तीसरी है एलन मस्क का, Elon Musk captures space shuttles, ठीक है, ये इस वक्त की सबसे बड़ी न्यूज़ है। अगर आप जाएंगे तो इस तरीके से एलन मस्क ने ऑलरेडी जो है वो स्पेस जो स्टारशिप रॉकेट्स हैं उनको कैप्चर किया है लाइक दिस, ठीक है। मैं वीडियो को रन नहीं कर सकता, but you can go to BBC and some other news channel and then you can watch this here. So this is future. ये हैं वो न्यूज़ जो आपको मैंने बतानी थी जो पिछले वीक एआई के अंदर हुआ है। अगर आप चाहते हैं कि मुझे और इस तरह की AI news बनानी चाहिए, please write down in the comment section and of course subscribe this channel, share this video with your friends and follow me for more. See you.